पिछले कुछ समय में Kangana ranaut ने फिल्म साइन की हो या नहीं की हो, लेकिन हाँ, पुलिस में अपना स्टेटमेंट देकर उन्होंने कई जगह कई पुलिस स्टेशंस में साइन ज़रूर किए हैं, क्योंकि पिछले कुछ समय में Kangana के साथ हुआ ही ये है, एफआईआर पे एफआईआर, एफआईआर पे एफआईआर। कई बार गिरफ्तारी की सिचुएशन भी आई, लेकिन Kangana ranaut हर बार बच गई। Kangana ranaut पर एक बार फिर से एफआईआर की गई है, इस बार बंगाल की तरफ से की गई है। वेस्ट बंगाल की सीएम Mamata बनर्जी को खून की भूखी राक्षस कहने के लिए Kangana पर यह एफआईआर हुई है। Kangana के पंगे छोटे लेवल के नहीं होते हैं, वो डायरेक्ट सीएम लेवल के लोगों से पंगे लेती है। अगर बात करें महाराष्ट्र की तो वहां पर भी डायरेक्ट उद्धव ठाकरे से उनका पंगा था, और अब यहां वेस्ट बंगाल में Mamata बनर्जी के लिए आपत्तिजनक शब्द इस्तेमाल करने के लिए Kangana पर यह एफआईआर दर्ज हुई है। वेस्ट बंगाल में हिंसा हुई, उसके बाद Kangana ranaut ने Mamata बनर्जी पर काफ़ी टिप्पणी की, जिसमें काफ़ी आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया। इसके अलावा उन्होंने Mamata बनर्जी को लेकर कई सारे मीम्स भी शेयर किए, जिसमें राक्षस, खून की भूखी ऐसे शब्द लिखे हुए थे। अब Kangana ranaut पर एफआईआर दर्ज हो गई है और इस एफआईआर पर Kangana ranaut का रिएक्शन आया है। Kangana ने कहा है कि विडंबना तो ये है जो खुद वोट ना देने वालों पर हिंसा कर रही है, वो मुझे कह रही है कि मैं सामुदायिक हिंसा भड़का रही हूँ। मॉन्स्टर Mamata, ये तुम्हारे अंत की शुरुआत है और पूरी दुनिया देख रही है कि तुम्हारे हाथ कितने मासूमों के खून से रंगे हुए हैं। तुम मुझे डरा नहीं सकती हो और ना ही एफआईआर से तुम मेरी आवाज दबा सकती हो। मॉन्स्टर और डिमॉन जैसे शब्द Kangana ranaut ने इस्तेमाल किए हैं। आपको बता दें कि वैसे ही बंगाल पर टिप्पणी के कारण Kangana ranaut का ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया और उसके बाद उन्होंने इंस्टाग्राम पर Mamata बनर्जी को लेकर पोस्ट डालनी शुरू कर दी और अब उनके ऊपर इसी के लिए एफआईआर भी हुई है।